हेलो दोस्तों आज की इस वीडियो में जो भी स्टुडेंट भी ये सेकेंड एर के हैं तो उनके लिए जो है मैं उनका प्रीवेस कोश्टन पेपर लेके आरखों हिंदी का सॉल्व करके तो सबसे पहले आप लोगों का जो आपका सब्जेक्ट का कोड है BAHL202 वो सो हो रहा होगा उसके बाद आप लोगों का जो सब्जेक्ट का नाम है वो आप लोगों को सो हो रहा है उसके बाद आप लोगों देख सकते हैं कि ये सेकेंड एर का कोश्टन पेपर है 223 जून का त जो 70 marks का आपका question paper हुआ है इसमें आपको जो है 2 गंटे की timing मिल रही थी और यहाँ पे जो 2 गंटे का यहाँ पे timing है और 70 marks का ही जो question paper है इसको जो है 2 parts में divide किया गया है section A और B तो section A में दोस्तों आप लोगों से जो है 5 question पूछे गए है जिसमें से सिर्फ आप लोगों को जो है 2 question का ही answer करना है और यहाँ पे जो 1 question है वो है 19 marks का तो यानि जो section A है वो है आपका 38 marks का और यहाँ पे दोस्तों जो आपको यह 5 question अभी 100 कराए गए है तो यह questions के जो answer है वो मैंने आप लोगों को बताए हुए तो आगे वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप लोग इन questions का जो answer मैंने आप लोगों के लिए video बनाई हुई है तो उनकी वीडियो आप कैसे देख सकते हैं तो इस वीडियो को end तक देखिएगा उसके बाद आ जाएगा section B तो section B में दोस्तों आप लोगों से जो है 8 question पूछे गए है जिसमें से सिर्फ आप लोगों को जो है 4 question का ही answer करना है और यहाँ पे जो 1 question है आप लोगों का वो है 8 marks का तो यानि जो section B है वो है आपका 32 marks का और अभी बात करते हैं कि कैसे आप लोग जो है जो ये total 13 questions है इनके answer देख पाएंगे तो यहाँ पे दोस्तों आपको इस वीडियो के end में एक playlist सो होगी तो उस पे click करके आप लोग जो है इन सभी questions के answer देख पाएंगे और आप लोगों को बता दू कि मैंने आप लोगों के लिए एक whatsapp group भी बनाया हुआ है अगर आप लोगों ने हमारा whatsapp group join नहीं किया हुआ है तो इस वीडियो के discussion box में whatsapp group का link है तो आप लोग क्लिक करके join कर सकते हैं और discussion box में भी playlist मिल जाएगी जिसमें आपको इन 13 questions का answer मिल जाएगा तो आप जा के देख सकते हैं और दोश्तों आप लोगों को जो है बताओं कि 13 questions में से 3 या 4 questions आपके exam में repeat होंगे तो जो answer बताएवे हरे questions का उनके answer को देख लीजिएगा ताकि आप लोग जो है इस subject में easily pass हो जाए और यहाँ पे आप लोगों को भी playlist सो हो रही होगी तो इसते click करके आप सभी questions के answer देख सकते हैं तो चलिए दोस्तों वीडियो helpful लगी हो तो वीडियो को like और channel को subscribe कर लीजिएगा मिलते हैं आपको हमारी next video में तब तक के लिए bye bye and have a good day